डॉक्टर बाबासाहिब अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटी नवस्कार मीत्रो डॉक्टर बाबासाहिब अम्बेडकर ओपन युनिवर्सिटी ना चैतन्य स्टुडियो मा आफ्सरोन स्वागचे मित्रों Master of Social Work ना Paper No.205 Counseling Theory अने Practice नो अभ्यास आपड़े करी रहा छिए सलाहकार अने सलाह साथे संक्राईला विवीद पासाओ नो अभ्यास आ पेपर मां करवा मां आवी रहा छे अत्यार सुधी ना वर्गों मां आपड़े जोयू छे के सलाह नी व्याक्या सलाह ना कारियो सलाह ना लक्षयाईनको पगिरे जिवा पासाओ नो अभ्यास आपड़े करे होतों गया वर्गमा आपडए एपन जो यू के सलाह कार तरीके जहरे सेवार्थी साथे सलाह कार कामकाज करे चे, त्यारे केवा क्यों पगल थ्या केवा क्यों तबक काओ माथी आखी कामगीरी पसार थाये चे एडले के सलाहकार माटेने पद्धतियो तबक काओनो अभ्यास आपडे करे होतो। आजना वर्गमा एडले के ब्लोक नंबर 3 सलाह प्रक्रियाना मोडल काउंसेलिंग माटेना कौशल यो। जे ब्लोक नंबर 3 छे एनना यूनीट नंबर 2 अने 3 नो अभ्यास आपडे करवाना छी यूनीट नंबर 2 अने 3 पिले काउंसेलिंग माटेना कौशल यो अने काउंसेलिंग माटेना मोडल हवे सलाह नी अत्यार सुधी ने जे चर्चा आपड़े करी छे एमां आपड़े ये जोयू छे के सलाह ए वैग्नानीक पासाओ ना आधारे सेवाओ आपती एक साखाँ छे जेमां सलाहकार ए सेवार्थी नी एवी एवी समस्याओ साथे कामकाच करे छे के ए सेवाओ इंटर पर्सनल पन होई सके अने पोतानी जातनी एड़ले के इंटरा पर्सनल होई सके व्यक्ति व्यक्ति वच्चे नी पन होई सके अने व्यक्ति नी पोतानी साथे ना प्रस्नों नी पन खिलिक समस्याओ साथे कामकाच लेवात होई छे व्यक्ति पोते गणिबदी वखते पोते पोतानी समस्याओ साथे समाधान नथी करी सकता पोते पोतानी जरुरियातो प्राप्त नथी करी सकता व्यक्ति पोते समायोजन नथी साधी सकता अब गणावदा पासाओ जे व्यक्ति ना व्यक्तित्व साथे संक्राएला छे ये तमाम पासाओ साथे सलाकार कामकाच करतो होई छे तो आ तमाम बाबतो जे रे साथे कामकाच करवानू होई छे सलाकारे त्यारे सलाकार नू व्यक्तित्व खूबज असर करतू होई छे समग्र सलाप्रक्रियाने अने त्यारे मोट्टा भागे सलाकारे घणा बदा एवा परिवर्तियों होई छे एना उपर कंट्रोल राखो परतो होई छे गणिबदी वखते एवा परिवर्तियों असर करता होई छे सलाप्रक्रियामा के जेमा सलाकारे खरे खर पोताने जात प्रतेनू नियंत्रण राखोवू परतू होई छे सलाप्रोफेशन ए सिधे सादो के एकदम सरड होई एव न थी एमा व्यक्तिनू व्यक्तित्व मा टटस्थ था परिपक्वता परस्पर नी सहानु भूति अने नेनेलेवानी प्रक्रिया पन सलाकारमा आगवी बाबतो लही जाई सक्ये जे एले के आगू परिणाम लावी जाई सक्ये छे एटले चोकसी वहिग्नानिक पद्धती छे साथे साथे व्यक्तित्वना पासा परण केटलाक असर करता होई छे तो आपने जोईसू के आ वर्गना कया कया हेतु रहेला छे तो आजना आपना आ वर्गना हेतु रहेला छे के आवा घणावदा मोडल्स नू व्यावशाइक समाज कार्य करतरी के सु महत्वर छे ये पना दिना वर्ग मां आपने अभियास करवाना छिए तो सौथी महत्वनों मुद्दों ए छे के सलाह माटे नी कुशरताओ कही कही छे आने आ कुशरताओ ए स्पेसेफिक काउंसेलिंग दर्म्यान चौकस्ती सेवार्थी ना व्यक्तित्व ने असर करतू है छे से काउंसेलिंगनी प्रोसेस ने असर करतू है छे काॉंसेलिंग दर्म्यान थनारा फाइदाओ सेवार्थी ना आखा है तिक वयक्तित्व ने पन असर करती बाबत है छे कांसेलिंगनी कुशरताओ है गणीवधी वखते गणू करवा छता पन जे परिणाम नथी मरतु ए अमुक प्रकार्नी कुसरताओनों उप्योक करवा थी परिणाम मरी सक्के छे दाखडा तरीके पेलू कौसल्य छे के सांबढ़ू सेवार्थीनी बाबतोंने डिटेल मां सांबढ़ वी एक खुबज अगत्यनू कौसल्य रहेलू छे के जेमा गणीवधी वखते सलाहकार पोते कंटारी जता होई छे वातों सांबढ़ी सांबढ़ी ने पर सफड सलाकार होई छे एक केरे सेवार्थीनी वातों थी कंटारता होता नथी परन्तु ए बाबतोंना आधारे नवी नवी बाबतोंने समस्ता होई छे नवा नवा उकेलोंने सोधता होई छे नवा नवा समायोजनना आगवा रस्ताओ सोधता होई छे नवी नवी बाबतों ना अधारे निनाई के विरीते लेवो ए बाबतों ने चकास्ता होई छे माटे सांबढवू ए मात्रन मात्रे अवाज सांबढ़ी लेवो अन ए पूर्थू होतू नथी पन सेवार्थीनी समस्याओ सेवार्थीनी वातों सांबढवाना कारणे गणा बदा नवा रस्ताओ मरता होई छे गणा बदा समायो जन माटे ना मार्ग नक्की थता होई छे इतले सांबढवानू कौशल्य खूबज महत्वानू अने पायानू कौशल्य रहेलू छे गणी बदी वखते सेवार्थीने सांबढवा मात्र थी एनी समस्याओ जे गंबीरता होई छे सिव्यारीटी होई छे ए गंबीरता ए सिव्यारीटी गटी जती होई छे जेमके गणी बदी वखते सेवार्थीने वाथो सांबढवाना लिदे एनी उदासिनता दूर थती होई छे एने एकल ता दूर थत्ती होय चे, एनो गुशो ओचो थतो होय चे, गणिबदी वखते सामबढवा मात्र थी जे इरिटेशन होय चे, एरिटेशन पन ओचू थतू होय चे, अने सामबढवा मात्र थी सेवार्ती ने पोता नी साथे कोई रहेलू चे, एवो पन भाव और विक्सित थतो होय चे, इतले सामबढवा माते ना गणाब थी गणाब थी पाइदाओ थता होय चे, सेवार्थियोंने वातो सांभडवा थी साथे सैवार्थीनी जे वातों छे एमाज क्याक ना क्याERS उकेलों मता होई छी एटले पैन पैंसिल लैने बे स्वाइज़ी एनी वातोने not दाउन करवा थी क्याक ना क्याक सेवार्थी ना प्रस्णों ना उकेल क्या रहेला चे ए बाबत पन ख्याल मरतो होई चे एटले सांभडवा मांटेनू काउसल्य खुब जगत्यनू चे बीजू काउसल्य चे प्रतिवाव आपो फिटबेक आपो फिटबेक आपो एक घणिबदी वखते प्रबलननू काम करतु होई चे प्रबलन एटले साइकोलोजी नी भासामा एने पोशन आपपा जेवू काम थतु होई चे एटले प्रतिवाव आपो एपन खुब महत्वनू काउसल्य रहेलू चे साथे जाते गणिबदी वखते अस्मन जसनी परिस्चिती में जेर सेवार्थी होई त्यारा जो एने प्रतिवाव तमें आपसो तो एनो नीड़ाई ए मक्कम बन से एनो मुकेलो पग ए मजबूत आ एनो लिदेलो नीड़ाई मा ए डग मगी नहीं सके पोताने एटलाज माटे एने टेको आपानी बाबत बनी रहती हो एचे प्रतिवाव आपपा थी एले प्रतिवाव आपो ए खुब महत्वनू काउसल्य रहेलू चे त्रीजू का उसल्य चे के लक्ष निर्धारण करवू लक्षांको ने नक्की करवा ए काउंसेलिंग नी चुक्कस कुसरता रहेली चे गणिवधी वक्षते सेवार्थी ना कया-कया लक्षांको छे ए एनने नथी खबर वाती तो एवी सिचुएशन मा एवी परिस्तिती मा एनना लक्षांको नक्की करिया पा अत्वा तो एनना सेवार्थी ने साथे राखी एनना लक्षांको नक्की करवा ए खूब महत्वनू छे एटले एनने कुसरता मा पन मुक्वाम आवेलू छे के ये दरेक सलाकार करी सके यो नथी होतू किटला क्सलाकारज करी सकता होई छे माटे एनने कुसरता तरीके मुक्वाम आवेलू छे के दरेक सेवार्थी ने बाबत मा एनना लक्षांको नक्की करिया पा ए खूब महत्वनू कारिया साथे महत्वनू लक्षांक रहेलू छे चोथू जे काउंसेलिंग माटेनू कुसरता हो छे ए संसोधन अने क्रिया घणी बदी वक्षते सलाहकार होई छे ए पोता ना आगवा कौसल्यो थी सलाह नी प्रक्रिया मा अलग रीते कामकाज करता होई छे दरेक सलाहकार या बदाज पकतिया के बदाज कारियों के बदीच कुसरता उप्योग करता होता ना थी केटलाक सलाहकार मात्रन मात्रे एक बे कुसरताउना उप्योग थी पन समग्र सलाह प्रक्रिया नुँ संचालन करता होई छे त्यारे सलाहकार तरीके सलाह प्रक्रिया मा संसोधन करवी एपन महत्वनों कामकाज रहेलू छे गणिबदी वखते उणडों अभ्यास करी सलाहकार अकी बाबतों ने रजु करता होई छे तो एपने कागू कहुसल्य छे गणिबदी वखते सलाहकार उणडा उणडा तत्थ्योंने सोधी लावता होई छे एपने कागू कहुसल्य छे गणिबदी वखते सलाहकार ठेक ठेक आने एपने कागू कहुसल्य छे चौकस्ति एने कार्यों तरीके पर मुकी सकाई एने काउंसेलिंग नी कुसरता तरीके पर मुकी सकाई छे तो आप बद्धाच कौशल्यों एक खुबज तमारा व्यक्तित वने सद्धे सद्धे तमारा कार्याने करवा मां सरडता लाविया पेचे आ तमाम कार्यों तमाम कुशरताओ के जेना आदारे तमें एक इफेक्टिव कांसेलर तरीके नी पोतानी भूमी का पुरी पाड़ी सक्षों गणिवधी वखते कांसेलर होई छे एए बिहेवियर थेरापी पन उप्योग मां लेता होई छे तो अलग अलग बिहेवियर थेरापी आपने आगर जोवा नाची मोडल्स मां पन सलाकार तरीके तमें मात्रने मात्र वाचितना कौशल्य थी तमें तमारी समस्यानों उकेलो एउ होतु नथी तमें बिजापन कौशल्यों ने अपनावी सको छो अन एक कौशल्यों द्वारा सला सेवार्थीनी समस्या उकेलवा मात्र आने कटि बद के आने गतिसिल बनावी सको छो छेल्लू जे कौशल्य चे नाट्याने अभीनाई द्वारा गणी बदी वखते मित्रों आपने जे समस्या सेवार्थीनी जोहिये चे ए समस्या ने गणी बदी वखते जे समस्या ग्रस्त व्यक्ती छे ए समस्या ग्रस्त व्यक्ती ने केवा करता आपने इंडायरेक्रीते पन वाचिक करवा थी समस्या ग्रस्त व्यक्ती ने आपने समझावी सक्य छे जमके घणिबदी वक्खदे सलाकार होई छे ए सेवार्थीने रिते समझावता होई छे के घणालोकों पोते समायोजन आवी खोटी रिते समायोजन स्थापता होई छे समायोजन करता होई छे दो आखरेकर भोटी रित छे एक ग्राउन बनावीने एक व्लेटफोंद द्वारापाण करी सकहा छे साथे साथे नाटक के अभी नहीं द्वारापण पोते आखु समस्या केटली गंबीर छे समस्या केटली गहरी छे ए तमाम बाब तोनू नाटक के अभीनाई द्वारापाण समझावता होई छे गणी बदी वखते एक साथे बदा सो सवासो सेवार्दियों होई ए लोकों ने सैम मुस्केलियों धरावता होई तो ए लोकों ने एक साथे बदाने साथे वाच्चित करवा करता नाटक कत्वा तो अभीनाई द्वारापन समझाव वाथी लोकों ने जे आपने मैसेज आप पोछे ये मैसेज आपी सक्याँ चे तो आ हती कांसेलिंग माटे नी जे पाया नी कुसरताओ ए कुसरताओ नी आपने चर्चा करी हवे जे बलोक नमबर 3 नो जे यूनीट नमबर 3 छे कांसेलिंग माटे ना अलग-अलग मौडल्स तमाम मौडल्स नी आपने चर्चा करवाना छी है तो आज ही अलग-अलग मोडल्स छे ए मोडल ने वन टाइप आप सला प्रक्रिया माटे ना मोडल अने कुशड काओ क्याक ना क्याक सेवार थी ने बाउ जड़प थी समस्या माथी बार लाववा माटे ना आतमा मोडल्स छे के जैने गणां बदा साइकोलोजिस्ट औहे गणां बदा साइक्याट्रिस्ट ए अलग-लग सिद्दान तरीके पंड रजु कर या छे जेमके साइको डायनेमिक ठीयरी ए सिग्मन फ्रोईन्ट थी लेने अन्ना फ्रोईड ए उपरान पन सुलिवान घणमदै साइकोलोजिस्ट होए ए सिग्मन फ्रोईडनो साइको डायनेमिक एप्रोच ने पन रजु करे छे ये पची cognitive behavior थेरापी छे, gestal थेरापी छे, person center थेरापी छे, पची छे, त्री परिमानिय मोडल, triangulation मोडल, पची transactional analysis, reality थेरापी आ तमाम जेतला मोडल्स छे, ये तमाम मोडल्स नी पन आपड़े चर्चा करवाना छी है तो आपड़े जो ये छे के जे सीग्मन प्रोईड द्वारा जे आखो मोडल्स आपपामा आविव छे, के जेने मनोव इशलेशन वादना सिद्धान तरीके रख्यात करवामा आवेलो छे, मित्रो सीग्मन प्रोईड नी जो आपने वादसित करू तो सीग्मन प्रोईड जे रे मनोव इग्णान जगत मा आवेलो त्यारे एने खुब जुआ पो अने खड़ भढ़ात मची गये तो, एने साइकोलोजी नी अंदर पहला ये वू अतु के एक स्वस्त मानस अने एक अस्वस्त मानस तो सीग्मन प्रोईड तो ये पहला अब येद प्रकार आता, स्वस्थ अन्ए अस्वस्थ अब बेत प्रकार आता तो सिग्मन प्राइड आईन पछी कई कि ना ना या बेए नहीं पन त्रिजो पन प्रकार छे तो के क्यों तो कि स्वस्थ अस्वस्थ उप्रांत पन अर्द स्वास्थ अर्द स्वास्थ एटले के जे स्वास्थ औने बीमार ये बनने वच्चे नू जे भाग छे अर्द स्वास्थ ए नू भाग ने रजू करे ओ एक अलगत प्रकार बतावें के साइकोसिस एले घंबीर प्रकार नी मनो विक्रूति अने नॉर्मल पर्शंथ प्यबला बेर प्रकार होँ आता, तो सिग्मन्ट प्रोइड आयो एने कहुं के ना ना नॉर्मल अने साइकोसिस ना वच्चे पाण एक त्रीजो प्रकार छे एने कहुं के नियुरोसिस तो आज सौम्य मनों विक्रूती के जैने अर्ध स्वस्त तरीके एने रजू करयो सिग्मन्ट प्रोइड नें तो जे कही सिद्धान्त रजु करयो साइकोडायनेमिक नो ए सिद्धान्त पोता ना ट्रीट्मेंट आप्तो गयो दर्दियो ने पोते साइकियार्टरिस्ट है तो अने पोती जेम जेम ट्रीटमेंट आप तो गयो ए ट्रीटमेंट ना अधारी आख्वार साइकोडाइनेमिक नू एप्रोच एने रजु करयो अने साइकोडाइनेमिक एप्रोच एना बे पासाओ छे एक पासू एक साइकोडाइनेमिक एप्रोच फॉर ठेराप्यूटिक परपस एक पासू छे साइकोडाइनेमिक नू सारवार अभिगम तरीके औने psychodynamic approach as a mental health understanding के मानसिक स्वास्ते न समझवा माटे नो जे ख्याल आपे हो Sigmund Freud एने पन psychodynamic approach केवा मावे छे औन psychodynamic approach जे treatment माटे नो आपे हो एने पन psychodynamic approach केवा छे ट्रीटमेंट माटे नो जे सिग्मन प्रोईडे अभीगम आपयो छे, एमा ड्रीम एनालीसीस, एले स्वप्न प्रूथ कराण, पची मुक्त साचे, फ्री एसोसियेशन, मुक्त साचे रिये तरीके आपड़े एने कहिये छे, पची आखो एने, एने पोता न आखो एने फियरी आपेली छे, एफियरी ना आधारे, मनोविश्लेशन फियरीना आधारे, आज ए गणां बदा अखा एना मनोविश्लेशको पोति पेशंटोंने बो मुती संख्यामा क्यौर करे छे, अने सिग्मंट फ्रोईडे जे सिधान्त आपे साइकोडाइनेमिक नो एना बेज उपर मानसिक बीमार दर्लियोंने समझवा माटे नो खूब पज क्यावा एने प्रेक्टिकल आखो अभीगम आपे उतो सिग्मंट फ्रोईडे कयो तुक के व्यक्ति नू जे वर्तन छे ए मात्रने मात्र सूख मेडवा माटे नू वर्तन जोवा मड़ी रहतू होई छे दर्येक व्यक्ति ए सूख मेडवा माटे प्रवूर्त होई छे तो आज पोताना वर्तन मा जे एबनोर्मालिटी जोवा मरती होई छे ए पन एने रजु करियू के ए जे एबनोर्मालिटी देखा दी होई छे यह क्याक नाजी सूख मेडवा माटे नी जे व्रूति मा जए और जया रहाख अन inverse घूल आचे इस देटेश आटियो क्याक अले बीहेवियर अगर्जेता रजु थातु मा जे अन ए बीहेवियर क्याक ना क्याक एबनोर्मल बीहेवियर तरीके जो आम मर्तु होए चाहिए तो आज ए साइको डाइनेमिक एप्रोच है नमित्रो एक खूपज इफेक्टिव आखो ट्रीटमेंट मेध्रोलोजी छे साते साते मेंटल हेल्थ ने समझ वा माटेनू पर आको मॉडल स सिग्मेंट फ्रोईड ए साइको एनालीसिस यहले मनोविस्लेशन जे वाद छे जे मानसिक स्वास्तिन समझ वा माटेनू तो यहना अंदर घणाम बदा पासाओ नो समावेस्ताए छे एक तो यहने पेलू आपी व्यक्तित्वनू बंदारण के व्यक्तिनू बंदारण होईचे ए त्रण मुडबूत बाबतो थी गठित थाएलू होईचे जोडाएलू होईचे अने मायने कयू के एड़ इगोने सुपर इगोनू जे एनू व्यक्तित्वनू बंदारण होईचे ए एना थी रचातू होईचे इड़ इगोने सुपर इगो नू जे एने जे रजुआत करीचे के एड़ एटले व्यक्ति जेरे जन्मेने त्यारे एना व्यक्तित्व साथे संक्राएली गणी बदी जरूर यातो इच्छाओ होईचे इगो ए जेम जेम समाजना संपर्क मा आवे छे व्यक्ति एना लिदे आखु एक बिजु प्लेटफॉर्म घडाए छे एने इगो केवा मा आवे छे अने त्रीजु प्लेटफॉर्म ए सुपर इगो जेरे व्यक्ति समाज संस्क्रूतिक पासाओ साथे बहु घनेश्ट रिते संपर्क मा आवे त्यारे व्यक्ति ना व्यक्तित्व मा सुपर इगो तरीके पर एक आकुत अंत्रव विकास पाम्तु होई छे सिग्मन फ्राइडे चोखे चोखु कहें छे के व्यक्ति ना जे वर्तन मा रहे ली इच्छाओ जे जागरूत था छे एनू एन क्या रही दबावी सकाती न थी एक इच्छाओ ने व्यक्ति गमेते न गमेते स्वरू पे चेतन मगज मा रजू करतो है छे आप बहुच बहुच विशाड अने खुबज विश्त्रूत माई ती छे इड़ इगो ने सुपर इगो ने पन एटलूज समझू खूब महत्वानू छे साथे साथे मित्रो मजो मनो जातिय विकास ना तबक का साइको डाइनेमिक एप्रोचेज एमा सिग्मन फ्रोइड कहुँ छे के व्यक्ति नी जे सूख मेडवा माटे नी व्रूत्ती अने एमा पन खास करी ने जे सेक्ष्यालिजम के जैने सेक्स जैने जातियता व्यक्ति ने सूख मेडवानी जे व्रूत्ती छे जे सेक्स नी इच्छा छे एने जो प्रोपर रीते एने साथे डील करवामा आवे तो व्यक्ति नो विकास परिपक्वत हतो होई छे एने अलग अलग छो पांच ती छो जेटला अलग अलग मनो जातिये विकास ना तबक कामा व्यक्ति नी सूख मेडवानी व्रूत्ती अने जे केवें जातियता व्यक्तित्वमा केटलू महत्वनू छे एने रजू करिए अने क्याकना क्याक आ व्यक्तिनी सेक्स माटे नी जे इचा छे एनू क्याकना क्याकने दमन ए मान्सिक अस्वस्त तानू कारण तरीके पन सिग्मन फ्रोईडे रजू करिए छे सिग्मन फ्रोईडे मित्रो मूख वस्ता ए जन्मतिलैने एक वर्स सुथी रजू करिए छे पची गुदा अवस्ता जेने एक वर्स्ती त्रण वर्स सुथी रजू करिए छे सिस्न अवस्ता एले त्रण वर्स्ती छ वर्स सुथी एने रजू करिए छे सुसुप्त अवस्ता ए छ वर्स्ती तरूनी अकाट सुथी रजू करिए छे अने जनेन केंद्री अवस्ता इदले तरुण वस्ता तरुणा वस्ता दर्म्याण जोवा मरती वाये चे व्यक्तिनी जे सेक्स माटे नी जे इच्छायो छे, ए कया तबक का दर्म्यां किवी रिते एक्टिव होये चे ए आखु एने रजू कर्यू छे के व्यक्ति जेर जन्म छे त्यारे एनू जातियतानी जे इच्छा छे ए इच्छाओ मोडा द्वारा ए संतोस्ता होई छे गणी बदिवखते सीग्मन फ्राइडे मित्रों रजू कर्यू छे के बाड़क माता ना साते जेर स्थनपान करतो होई छे ए मात्रन मात्रे पोशन उप्रांत पन आनंद प्राप्त करवानू सुख मेडवा माते नी जे आनी इच्छा सकती होई छे एने संतोस्तो होई छे तो वीजो जे तबँद opposite गुदा वस्ता तो के के आ तबँदर्म्यान एक वरस टी त्रन वरस फो तो के आ तबँदर्म्यान बाड़क होई छे मळ मुत्रना विसर जन्मा पोटान है आनंद प्राप्त करतो होई छे आपड़ने ना ना बाड़कोनू जो तम्मीं प्राप्त करतों होई छे पोताना जाती अवयों छे पोताना अंगों छे एना स्पर्ष्ट करी ने एने थी आनंद प्राप्त करतों होई छे पचि अपचिनों जे तबक्को आवतों होई छे सुषूप तवस्ता ए तबक्क का दर्म्यान जे आब दी बाबतों होई छे ए थोड़ी सान्त पढ़ती होई छे परन्तु पाचों दस्ति बार वरस दर्म्यान बाद दस्ति बार वरस पची किसोर अवस्ता सुस्धी नो जे तबको है छे से जन्यन खेंद्री अवस्ता तरीके पं, उडखवा मा आवतू है छे जे आ तबक का दर्म्यान पान खूब ज व्यक्ति सूख मेड़वा माटे जातिय तानी वृत्ति ना संतोस माटे खूब सक्रिय बनतो हुए छे ए साथे साथे मित्रों जे मानसिक स्वास्तिना समझवा माटे सिग्मन प्रवेडे कहुँ छे के बचाव प्रयुक्ति पन खूब ज महत्वनी व्यक्तिने व्यक्तित्वने समझवा माटे नो भाग बजवे छे बचाव प्रयुक्ति येटले के जेरे व्यक्ति जे वास्तविक्ताना संपर्कमा आवे छे अन वास्तविक्ताना संपर्कमा आवाना कारणे गणी बदी बाबतों ने पोते स्विकारी नथी सकतो तो पोते वास्तविक्ताने जेरे स्विकारी नथी सकतो त्यारे क्याकना क्याक एना जे मार्ग सोधे छे अन ए मार्ग वास्तविक्ताने टच नथी करता एवा मार्गोंने सिग्मन फ्रोईडे बचाव प्रयुक्ती तरीके रजु करया छे वदू पड़ती बचाव प्रयुक्ती उप्योग मा लेवा थी क्याकना क्याक मानसिक विकार नो भोग व्यक्ती बनी सकतो हुआ छे माटे ए पन समझू खूब जरूरी छे अलग-अलग 15-70 जेटली बचाव प्रयुक्ती छे जेमके दम्मन छे सम्मन छे द्राक्स खाटी एले पची प्रक्षे पन छे पची तादात्मी करण छे गणी बधी बचाव प्रयुक्ती उँ होई छे ए तमाम बचाव प्रयुक्ती ना ख्यालने समझू खूब जरूरी छे तो आधना वर्गमा आपड़े अंत करीशू आवता वर्गमा आपड़े बीजा जे महत्वना कांसेलिंग माटे ना मोडल्स छे एनू अभ्यास करीशू हूँ आसारा खूचू के आवर्गमा आपने सलाह माटे ना कौशलियो साते साते जे कांसेलिंग माटे नू साउथी महत्वनू साइको डायनेमिक अप्रोच जैने मनोविश्लेशन वाद तरीके उड़के चे एनी आपने माहिती मडियसे दनिवाद झाल